चतरपूर पुलिस की लापरवाही की चलते हत्या के प्रयास का आरोपी पुलिस को चक्मा देकर थाने से फरार हो गया S.P. ने दोशी पुलिस कर्मियों के खिलाब करवाही की बात कहिए चतरपूर में पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आई है कुटवाली थाने से दिन रहाडे हत्या के प्रियास का आरोपी पुलिस को चक्मा दे कर फरार हो गया बताए जा रहा है कि आरोपी जगदीश पटेल को पुलिस ने अरजुन पटेल को गोली मार कर घायल करने के आरोप में गरफतार किया था सुबह 11 बजे उसने उल्टी का बहाना बनाया और थाने से भाग गया आरोपी के थाने से फरार होते ही पुलिस में हरकम बच गया पुलिस ने आरोपी को गरफतार करने के लिए पुलिस की टीमें रवाना की है वहीं एस पी ने इस मामले में दोशी पुलिस करमियों के खिलाफ जांच के बाद करवाई करने की बात कही है वाली थाने के अंतरगत हत्या के प्रयास का एक मामला दर्ज हुआ था पुलिस के दोवारा जो नामजद आरोपी है जगदीश उनको गिरफतार किया गया था कल और आज सुबब उसने उटी का बहाना करके संत्री के मार्दम से बाहा दिखला अपने इलाज करवाने के दिश्टिकोंट से और फिर उसको चक्मा देकर संत्री को फरार हो गया तरह कि तलाशी की जा रही और वैधाने करवाई जो है उसके विरुद दुबार है फाया था तंगीत की स्वळ लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने था चंबल के पिछनों से नकसल्वादियों के गरता जोपड़ी से महलों था थेलों से मेलो था पकडंडियों से सडकों था द काउ से शैरों था व्यापार से उद्योगों था राज़णीती से ऊट्मीतीता दखन आप क्या थे?